दोस्तों किसी भी कंपनी का जीएमपी प्राइस चेक करने के लिए आपको अपने ब्राउज़र में आना है। Then यहाँ पे आपको सिंपली टाइप करना है Money Mint idea dot com. Then उसके आगे आपको लगाना है जीएमपी प्राइस। जैसे ही आप इतना गूगल के अंदर लिखेंगे ये वाला पेज ओपन होगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे ये वाला पेज आपके सामने शो कर देगा। आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे ये वाला पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। दोस्तों पहली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर वी आई का एफपीओ आपको देखने को मिल जाएगा। ये एफपीओ अठारह अप्रैल से लेकर बाईस अप्रैल के बीच ओपन हुआ था। आज की डेट में इसके जीएमपी प्राइस की बात करें तो वन पॉइंट फाइव जीरो आपको देखने को मिल रहा है। प्राइस बैंड की बात करें तो ग्यारह रुपए के ऊपर आपको इसका अलॉटमेंट मिला होगा। एक लोट के अंदर शेयर की बात करें तो बारह सौ अंठानवे शेयर का एक लोट रखा गया था। आईपीओ लिस्टिंग डेट की बात करें तो पच्चीस अप्रैल को ये स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते आपको देखने को मिल जाएगा। पर लोट के अंदर प्रॉफिट की बात करें तो एक हजार नौ सौ सैंतालीस रुपए आज की डेट में इसके अंदर प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव जीरो के ऊपर ये लिस्ट हो सकता है, ऐसा अनुमान यहाँ पे लगाया जा रहा है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर फॉल्कॉन कॉन्सेप्ट आएगा। यह आईपीओ उन्नीस अप्रैल से लेकर तेईस अप्रैल के बीच ओपन हुआ था। इसके जीएमपी प्राइस की बात करें तो आज की डेट में इसका जीएमपी प्राइस ग्यारह रुपए चल रहा है। प्राइस बैंड की बात करें तो सिक्सटी टू रुपीज के ऊपर आपको इसका अलॉटमेंट मिला होगा। एक लोट के अंदर शेयर की बात करें तो दो हजार शेयर का एक लोट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। लिस्टिंग डेट की बात करें तो छब्बीस अप्रैल के दिन ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। पर लोट के अंदर प्रॉफिट की बात करें तो बाईस हजार को प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो सेवेंटी टू रुपीज के ऊपर ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर Varyaa Creations आपको देखने को मिल जाएगा। ये आईपीओ बाईस अप्रैल से लेकर पच्चीस अप्रैल के बीच ओपन हुआ था। इसके जीएमपी प्राइस के अंदर अभी कोई भी मूवमेंट नहीं है। प्राइस बैंड की बात करें तो एक सौ पचास रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। इसके एक लोट के अंदर आपको एक हजार शेयर क्वांटिटी देखने को मिल जाएगी। लिस्टिंग डेट की बात करें तो तीस अप्रैल के दिन ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। एक लोट के अंदर प्रॉफिट की बात करें तो ऑलमोस्ट जीरो है। यहाँ पे लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो एस्टिमेटेड एक सौ पचास रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो Emmforce Autotech आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये आईपीओ तेईस अप्रैल से लेकर पच्चीस अप्रैल के बीच ओपन हुआ था। इसके जीएमपी प्राइस की बात करें तो एक सौ दस रुपए इसका जीएमपी प्राइस रखा गया है। प्राइस बैंड की बात करें तो नाइन्टी एट रुपीज इसका प्राइस बैंड रखा गया है। पर लोट के अंदर शेयर की बात करें तो बारह सौ शेयर का एक लोट आपको देखने को मिल जाएगा। लिस्टिंग डेट की बात करें तो ये छब्बीस अप्रैल के दिन आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। पर लोट के अंदर प्रॉफिट की बात करें, अगर आपको इस कंपनी का एक लोट अलॉट हुआ है तो उसके अंदर आज की डेट में एक लाख बत्तीस हजार का आपको प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो दो सौ आठ रुपए के आसपास ही आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर जे एन के इंडिया आपको देखने को मिल जाएगा। ये आईपीओ भी तेईस अप्रैल से लेकर पच्चीस अप्रैल के दिन आपको ओपन होते देखने को मिल जाएगा। इसके जीएमपी प्राइस की बात करें तो पच्चीस रुपए आज की डेट में इसका जीएमपी प्राइस चल रहा है। प्राइस बैंड की बात करें तो चार सौ पंद्रह रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया। लोड साइज की बात करें तो एक लोट के अंदर आपको थर्टी सिक्स शेयर देखने को मिल जाएंगे। लिस्टिंग डेट की बात करें तो तीस अप्रैल के दिन ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे पर लोट प्रॉफिट की बात करें तो पाँच सौ चालीस रुपए आपको एक लोट के अंदर प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो चार सौ चालीस रुपए के ऊपर ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर शिवम केमिकल्स आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इस आईपीओ की ओपनिंग डेट की बात करें तो तेईस अप्रैल से लेकर पच्चीस अप्रैल के बीच ये ओपन रहने वाला है। इसके जीएमपी प्राइस की बात करें तो टू पॉइंट फाइव आज के डेट में इसका जीएमपी प्राइस चल रहा है। प्राइस बैंड की बात करें तो फोर्टी फोर रुपीज यहाँ पे प्राइस बैंड रखा गया है। पर लोट के अंदर शेयर की बात करें तो तीन हजार क्वांटिटी का आपको लोट देखने को मिल जाएगा। लिस्टिंग डेट की बात करें तो तीस अप्रैल के ऊपर ये आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। पर लोट के अंदर प्रॉफिट की बात करें तो सात हजार पांच सौ पर लोट के अंदर आपको प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो फोर्टी सिक्स पॉइंट फाइव के ऊपर ही आपको स्टॉक एक्सचेंज के ऊपर लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर मनदीप ऑटो इंडस्ट्री आपको देखने को मिल जाएगा। ये आईपीओ दोस्तों अभी अपकमिंग है, यहाँ पे इसका जीएमपी प्राइस नहीं आया। इस कंपनी के प्राइस बैंड की बात करें तो सिक्सटी सेवन प्राइस बैंड इसका रखा गया है। पर लोट के अंदर शेयर क्वांटिटी की बात करें दो हजार क्वांटिटी का आपको ये लोड देखने को मिल जाएगा। लिस्टिंग डेट अभी अवेलेबल नहीं है, जैसे ही अवेलेबल होगा यहाँ पे आपको अपडेट मिल जाएगा। पर लोट के अंदर अभी के डेट में प्रॉफिट जीरो है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस आप देखेंगे तो यहाँ पे सिक्सटी सेवन आप इसको मान सकते हैं। अगली कंपनी की बात करें तो एम के प्रोडक्ट आपको देखने को मिल जाएगा। ये आईपीओ अपकमिंग है, यहाँ पे अभी जीएमपी प्राइस इसका कुछ भी नहीं है। प्राइस बैंड यहाँ पे फिफ्टी फाइव रुपीज रखा गया है। पर लोट शेयर की बात करें दो हजार क्वांटिटी आपको देखने को मिल जाएगी। लिस्टिंग डेट अभी अवेलेबल नहीं है। पर लोट कितना प्रॉफिट होगा अभी एस्टिमेटेड नहीं मिला है। लिस्टिंग प्राइस कितना होगा इसका भी एस्टिमेटेड अभी नहीं आया है। जैसे ही आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएगी यहाँ पे आपको अपडेट करा दिया जाएगा। दोस्तों इसके बाद एक न्यू आईपीओ और आने वाला है रेक्स एंड रोलर्स का, ये भी अपकमिंग है। जीएमपी प्राइस आज की डेट में जीरो है। प्राइस बैंड इसका सेवेंटी एट रखा गया है। लोट साइज की बात करें तो सोलह सौ शेयर का यहाँ पे एक लोट रखा गया है। लिस्टिंग डेट अभी अवेलेबल नहीं है। पर लोट के अंदर कितना प्रॉफिट होगा वो भी अवेलेबल नहीं है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस भी यहाँ पे अवेलेबल नहीं है। जैसे ही सारी चीजों का अपडेट हमको मिलेगा यहाँ पे हम लोग आपको अपडेट करा देंगे। दोस्तों यहाँ तक अगर आपने वीडियो देख लिया और वाकई में आप आईपीओ से पैसा कमाना चाहते हैं तो जीएमपी के साथ साथ आपको यहाँ पे देखिए आईपीओ सब्सक्रिप्शन स्टेटस भी चेक करना है। आपको जीएमपी प्राइस देख के कभी भी आईपीओ के अंदर अप्लाई नहीं करना है। यहाँ पे आएंगे आप आईपीओ सब्सक्रिप्शन के अंदर, जिस भी कंपनी के आगे आपको ओवर सब्सक्राइब देखने को मिल जाए आप समझ जाइएगा उस कंपनी की अभी डिमांड अच्छी चल रही है। जिस कंपनी के आगे ओवर सब्सक्राइब नहीं है आप कोशिश करेंगे उस कंपनी के आईपीओ में अप्लाई करने से बचे, क्योंकि हो सकता है उस प्राइस बैंड के आसपास या उससे नीचे वो कंपनी जो है लिस्ट हो जाए। तो जब भी आप किसी कंपनी के अंदर अप्लाई करें आपको जीएमपी प्राइस के साथ आईपीओ का सब्सक्रिप्शन भी देखना है। जब तक ओवर सब्सक्राइब नहीं हो आपको किसी भी आईपीओ में अप्लाई नहीं करना है। तो ऑलमोस्ट आप लोग को सारी चीजें समझ आ गई होगी। फिर भी आपको आईपीओ से रिलेटेड कोई डाउट रहता है तो आपको Money Mint idea के ऊपर आ जाना है। देन आपको सारी आईपीओ से रिलेटेड अपडेट मिल जाएगी, कौन सा नया आईपीओ आने वाला है, किस आईपीओ का जीएमपी कितना है, आईपीओ का सब्सक्रिप्शन कितना है, फोर कमिंग के अंदर जितने भी आईपीओ रहेंगे वो सभी आपको शो कर दिए जाएंगे। और आप म्यूचुअल फंड के अंदर इंटरेस्टेड है तो यहाँ पे एनएफओ से रिलेटेड भी सभी इन्फॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाएगी। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आप लोग को काफी अच्छा लगा होगा। फिर भी आईपीओ से रिलेटेड आपका कोई सवाल है तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करिएगा, कोशिश करूंगा एक जनरल रिप्लाई देने की। चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।